हेलो दोस्तों स्वागत है अब सभी का मेरे चैनल पे तो मटर का सीजन चल रहा है यानि कि ये सीजन में मटर काफी सस्ते मिलते और काफी फ्रेश भी रहते तो मैं बाजार से डेड़ सारे मटर लेके आ गया था और घर में आलो और गोबी पहले से पढ़ाई था तो मैंने सु चुरू करें चलिए फिर तो आलो गोबी मटर की सब्से बनाने के लिए सबसे पहले देखे मने या पर तीन मीडियम साइस के अलू ले लिये इनको मैंने अच्छे से दोक के छी ली आ था और छील के मैंने इस तरह से इनको चोटे-चोटे क्यूब से जाने की चोटे-चोट पॉरी मटर ले लिया मटर को मैंने 10 मिट तक अच्छे हाइफ लेंपे पानी में उबाल लिया था उबालने से काफी सॉफ्ट हो जाते तो सब्स बनाते टाइम ज्यादा टाइम लगता इसको पकने में तो चलिए अब इन सब को हम फ्राइ कर लेते तो फ्राइ करने के लिए हमने कट करके रखा था और अब इन आलो को मीडियम टू हाइफ फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे एकदम डार्क ब्राउन नहीं करना इसको बस है ना इसको पका लेना बाहर से क्रिस्पी हो जाएगा और अंदर से सॉफ्ट हो जाएगा तो बीच बीच में आप इससे चलाते बरिए ताकि हर जगे से अच्छे से पके वैसे कुछ लोग आलो को भूंचते नहीं है फ्राइ नहीं करते उससे बस उबाल कर डाल देते लेकिन उससे उतना स्वाद नहीं आता है इसलिए मैं फ्राइ कर रहा हूं तो लिजे पाच मिन तो लिजे सारे आलो हमने तेल से बाहर निकाल लिए है अब इसी तेल में हम सारे गोबी के फूल भी डाल देंगे और इनको भी हम मीडियम टू हाई इट पर पाच मिनट के लिए अच्छे से फ्राइ कर लेंगे तो बीच बीच में से अब चलाते भी रही अच्छे से ताकि हर जगे से अच्छे से फ्राइ हो जाए तो लिजे 5 मिनट हो चुक और इस पर थोड़े थोड़े brown spots भी आने शुरू हो चुक है इसका मतलब यह अच्छे से पक चुका, अच्छे से fry हो चुका है तो अब हम gas को कम कर देंगे और सारे गोबी के फूल को भी निकाल देंगे तेल से तो लिजे सारे गोबी के फूल को भी हमने fry करके निकाल लिया है तो अब हम क्या करें कि इस कड़ाई से सारा तेल निकाल देंगे बस इसमें तीन बड़े चमच के आसपास तेल रहने देंगे और इसी तेल में हम एक छोटा चमच जीरा डाल देंगे उसके बाद हम इसमें आदा चोटा चमच हेंग डाल देंगे और इनको एक बार हम थोड़ा सा चला लेंगे अच्छे दे फूटने देंगे तो जैसे जीरा फूटने लग जाए इसमें हम एक हरी मिर्ज डाल देंगे उसके बाद हम इसमें बारीक कट वे प्यास डाल देंगे और एक बार हम इनको चला लेते हैं और प्यास को अच्छे से मिला लेने के बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट यानि के अधरक लसन का पेस्ट डाल देंगे उसके बाद हम इनको 2 मिनद तक medium flame पे अच्छे से पका लेंगे तो 2 मिनद तक प्यास को पका लेने के बाद हम इसमें आदा छोटा चमच कश्मिरी लाल मिर्च का powder डाल देंगे अगर आपके पास ये पास ये ने आप थोड़ा सा normal लाल मिर्च powder भी डाल सकते इसके बाद हम इसमें एक छोटा चमच हलती पावडर डाल देंगे फिर इन मसालोंगों हम एक बार अच्छे से चला लेंगे तो इनको अच्छे से चला लेने के बाद हम इसमें दो टमाटो और चीली का प्योरे डाल देंगे मैंने यह पर दो टमाटो और दो हरी मिट्च को अच्छे से पीस लिया था उसको ही हमने इसमें डाला है अब इनको भी हम अच्छे से मिला देते है तो लिज़े प्योरे भी अच्छे से मिल चुका इसमें तो अब हम इसमें स्वात के नुषर नमक डाल देंगे नमक डालने से क्या ये थोड़ा जल्दी पकण मेने गहाँ इसका पकणे का प्रोसेस फास्ट हो जाएगा तो नमक डाल देने के बाद अब हम गैस के फ्लेम को हाइक कर देंगे और इसको हम लगातार चला के पकाते रहेंगे जब तक सारा पानी सूख ना जाए इस प्योरे से तो लिजे पानी सूखना शुरू भी हो चुगा विसे हम लगातार चलाते ही रहेंगे जब तो यह पूरी तरह से ना सूख जाए तो देखिए सारा पानी सूख चुगा इस प्योरे में से अब यह बढ़ियांसा पेस्ट बन गया है सूखासा तो अब हम गैस के फिल्म को एकदम कम कर देंगे और इसमें हम एक बड़ा चमच धनिया पाउडर डाल देंगे उसके बद हम इसमें एक छोड़ा चमच जीरा पाउडर डाल देंगे फिर एक बार हम इसे पेस्ट में अच्छे से मिला लेंगे अच्छे से चला लेंगे इन मसालों को तो इनको अच्छे से चला लेने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पाने डाल देंगे पाने डालके से हम थोड़ा गाढ़ा कर देंगे तो देखिए बढ़ियां गाड़ा से एकदम थिक पेस्ट बन चुका है तो अब हम क्या करेंगी सबसे पहले अपने जो मटर उबाल के रखे दिन हमने वो डाल देंगे इसमें और एक बार हम इसे अच्छे से मिला देंगे अच्छे से चला देंगे तो मटर को अच्छे से मिला लेंके बाद हम इसमें फ्राइक हमारे आलो डाल देंगे उसके बाद फ्राइक हुए वह गोबी के फोल डाल देंगे फिर इनको हम अच्छे से मिला लेंगे इस टमैटो को थिक पेस्ट में तो देखे सब कुछ अच्छे से mix हो चुका है तो अब हम क्या करेंगे इसमें एक छोटा चमच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे उसके बाद हम इसमें एक छोटा चमच कसूरी मेथी क्रश करके डाल देंगे इससे बहुत ही बड़ी आ फ्लेवर आता है तो चलिए अब इनको हम एक बार अच्छे से मिला लेते हैं तो चला लेने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे पानी डालके एक बार हम अच्छे से इसे मिला देंगे तो इनको अच्छे से मिला लेने के बाद हम गैस के फ्लेम को एक दम कम कर देंगे और इस सब्जी को हम अधकत के थक्कन से धकके 15 मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे तो 15 मिनट हो चुगा अब हम धक्कन को हटा लेते कितना बढ़ियां स्मेल आ सब्जी में से लेकिन अभी रुख जाईए अभी हम इसमें बारी कटे हुए ताजा धन्या के पत्ते डाल देंगे इससे और भी बढ़ियां स्वाद आएगा स्वाद बढ़ जाएगा और उसके बाद हम इनको एक आखी बार मिला लेंगे अच्छे से चला लेंगे तो लिजे सब्जी तो तयार हो चुकि अब हम गैस को बंद कर देते हैं तो यह लिजे दोस्तों हमारी बहुत ही टेस्टी आलू को भी मटर की सब्जी बनके तयार हो चुकी है आप भी इसी तरह से बनाएए इंजॉय किजे इसे पूरी रोटी पराटो के साथ और कमेंट कर के जरूर बताई आपको रैसेबी कैसी लगी और हां वीडियो लाइक भी कर दीजेगा ताकि जब आप बना रहे आपको कोई भी दिखकत हो तो आप लाइक वीडियो में जाके वीडियो देख सकते हैं तो आप सबका बहुत-बहुत धन्यवादी वीडियो देखने के लिए अरे रुके रुके जाकर रहे वार नए आयो चैनल पे एक सब्सक्राइब तो बनता है ना ठीक है आप सब्सक्राइब कर देना हम मिलते अगले वीडियो में